कि आज प्रणने जा रहे हैं क्लास एफ्स क्लास एफ्स मतलब पक्षी क्लास एफ्स क्लास कि एफ्स कि एफ्स मतलब पक्षी वर्ग पच्छी क्या के क्वालिटी होती है यह आपको जानना है कि पहली बात देखिए इनका जो फोर लिंब होता है माडिफाइंट विंग फोर लिंब सार माडिफाइंट विंग्स फोर लिंब जोता किसमें माडिफाइंट विंग्स में और इसकेल्स जोता हूं माडिफाइंट जाता किसमें फीदर में इसकेल्स किसमें माडिफाइंट जाएगा फीदर में अपर जा एंड लोवर जा माड़ी फाइंट टो बीक बड़ विदाओट टीथ इसके बाद इसका जो बोन होता है वह निूमाटिक होता है जो लंबी बोन होते हैं इसमें कैविटी एर कैविटी पायाता है जो लंबोन होते हैं इसमें एर कईविटी पायाता है जिसकी वैसे बोयांसी मिलता है क्या मिलता है इसके बाद इसमें जो क्वालिटी होती है जो हाइंड लिम्स होता है वो माडिफाइड होता है किसमें हाइंड लिम्स होता है हाइंड लिम्स होता है वो माडिफाइड हो जाता है सुनो जी हाइंड लिम्स होता है वो माडिफाइड होता है किसके लिए हाइंड लिम्स माडिफाइड होता है पर्चिंग के लिए क्लाइस्पिंग इसको बोलते हैं क्लाइस्पिंग पकड़ने के लिए ट्विग को पकड़ने के लिए वो पर्चिंग मेकेनिजम होता है चिणिया को आप पिजा देखे राद भर एक टुक पर ऐसे पकड़ के बैठी रहेंगे लेकि उनको क्या होगा कोई फालिंग का डेंजर नहीं क्योंकि वो पर्च होता है ऐसे जब वो पकड़ लेती है तो लाक हो जाता है जब लाक हो जाएगा तो इसमें इनर्जी नहीं रह के लिए सुनिए क्लाइस्पिंग के लिए स्वीमिंग के लिए वाकिंग के लिए रेस्पांसबल होता है इसका कौन सा लिम हाइंड लिम जैसे बत्तक है तरने के लिए एप्टीनोडाइट है तो तरने के लिए पिंग्विन तरने के लिए होता है लेकिन उसका यह देखे लेकिन पेंग्विन में क्या हता और कि इसमें मांडीफाइड होता है फॉरलम उकिसमें Thailand आता है أوत तुलक्स हो गया यह लिया कि बट तक इस होता हो हैं लिंण विप हो जाती म्या लकाष आसानल थारती ड़कंटप ये कि दोड़ने लिए चलने के लिए आप देखेती हैं बार्ड सुझद देखी लेते हैं में और इस्पीरेषन के लंग होता है कि जो एडिस्ञ सेक्स के द्वारा कशनेक्टेड होता है जिस से उसके उसकी रेस्पेरेस्चं की छमता बढ़ जाती है को मिपी इस क्वामा जो इसमें the elementary kynal में quality इतिम में als गिजाड और क्राफ यौलिजाड और क्राप आय आज राविछ बाता है क्राप आशोफेगस का डिस्टेंसन उता है कि और मेरीजाड में क्या होता है भोजन पीसा जाता है पिशनी उसको कहते ही है Canada क्राफ करने वाला क्राप में भोजन का स्टोरेज होता है गिजार्ड में भोजन को पीसा जाता है साथ आप जानते नहीं होंगे कबूतर जो है दाने के अलामा जो है किंकड भी खाती है इसमाल स्टोंस भी खाती है केवल भोजन को पीसने के लिए बस समझ रहे हैं न इसके अलामा जो है स्क्रिट्री आरगंज होता है ध्यान दिजी एक वाला स्क्रिट्री प्रॉडक्ण जो हता है वह uric acid होता है सफेथ toothpaste की तरह जैसे peptid tootpist होता है सफेद वृसए अपना फिकलमेटर निकालती है जारी uric acid निकालती है किसके साथ फिकलमेटर के साथ जो ब्राउन कलर्वाल पार्ट होता है कुलेंकी जंसियां जब लाटि नियुक्अ सफेद चुका। सफेद वाला भाग क्या हैं उसका इसप्ति पॉड़क है प्राउन वाले की प्ड़एकिट में भुमेटर अब्सकीटिच निया क्लोएक्या की पाइट लेकिन जो इसका टेल होता है उसके बेस पर पायाता है आयल ग्लैंड या प्रीन ग्लैंड या यूरोपाईजियल ग्लैंड जिसमें इस आयल निकलता है पंक पे फैलाने के लिए इसलिए बाड़ को देखते हैं जिए बैठती रश्च के पोजिशन में होती है तो अपना मुझको दिल को फैलाती है बात समझ रहें ना उसेको हम बोलते हैं रेंड वाकि सब क्या है को तो बर्ड्स और में में उस पहले क्या वार्म डडड़ेड हो गए या होमियो थरमल इसको बोलते हैं या रेगुलेटर कहते हैं बास समझे माई इसके अलामा जो इसमें एक ही फंक्सनल ऑवरी और ओवड्डक्ट होता है आपको नहीं दीया लेकिन देना चाहिए उसको इसमें एक ही ओवरी और ओवड़क्ट फंक्सनल अथा जिस्शादे नमबर में एकस का प्रोडक्शन ना हो सके एक दो मैसिम मई इन तक देते हैं समझ रहा है ना केवल लेफ्ट ओवरी लेफ्ट ओवरी डक्ट और जो है वह फंक्शन होता है राइट वाला डिडूस होता है कि इसके अलामा क्या हुआ हुआ हाँ उत पाए जाएगा इसमें हर्ड फोर चैंबर्ड होगा हर्ड फोर चैंबर्ड आर बीसी काउंड भी जादा होता है क्योंकि इनका मेटाबोलिक रेट थोड़ा तेज होता है थोड़ा नहीं काफी तेज होता है क्योंकि हमें से इनको एक्टिव रहना पड़ता है अपने सत्रों सुरक्षा के लिए फर्टिल आई एसन इंटर्नल होगा मोनाकुलर विजन पाया आता है एक आंक से 180 एक आंक से 180 लगबग 360 डिगरी पर पिक्चर देख सकती हैं चिडियां उदर तरमों करके खड़ी हो उदर साइड में आप इदर पीछे जा रहें सोचे पकड़ने पकड़ने पाहें उड़ अगाइगे देख लेगे आपको पीछे सारे हां आप ऊचुणियां को देख लेगे आप पीछे सारे हैं क्योंकि 180 पर यायों इस सापको पीछे देखने इदर वाली से अगे इसको बोलते मोनाकुलर विजन टेलिस्कॉपिक विजन मोनाकुलर विजन को एक आंक्स देखना 180 एक आंक्स देखना 180 तीन सबसार डिगरेंगे पिच्छर देखें गई फिगर और टेलिस्कॉपिक मतलब बहुत दूर सही देख लेती चुणिया अगर उड़ रही हो आप पता उड़ा रहे हैं मंझा देख लेगी मंझा देखके वो नीचे से या उपर सोट निकल जाएंगी बास समझ रहा है ना इसको बोलते टेलिस्कोपिक वीजन लेकिन इतना आप मुख में है नहीं हम इतना बताएंगे भी फालतू पविश्च करने का टाइम ना आपके पास समय ने मेरे पास टाइम तो आपको इस पता दे रहे हैं कुछ पॉइंट जा देखिए इब्स का करेक्टर्श्री फीचर आपको देखना है इब्स क्लास इब्स पहला पॉइंट है यह इंडिविज्वल जोता है होमियो थर्मल होमियो थर्मल होते हैं और ये इसमें फोरलिम माडिफाइड इंटू किसमें माडिफाइड हो जाता है माडिफाइड इंटू विंग पोरलिम माडिफाइड इंटू इंटू कि माडिफाइइंटु विंग्स कि स्केल्स और माडिफाइइंटू कि स्केल्स किसमें माडिफाइड आते हैं किसमें फीदर स्केल्स और माडिफाइइंटू फीदर बात नहीं करें बही आप स्केल्स और माडिफाइइंटू फीदर अपर जा लूवर जा अपर जा एंड लोवर जा लोवर जा माडिफाइड इंटू किसे माडिफाइड हो जाता है माडिफाइड इंटू बेक या बिल बेक आर बिल में बिल मतलब होता है चोच हो गया इसकी जो होता है सारी यहाँ पर एक बात लिख दे रहा है हाइंड लिम्स हाइंड लिम्स हाइंड माडिफाइड इंटू माडिफाइड फार क्लैस्पिंग क्लैस्पिंग के लिए स्वीमिंग के लिए वाकिंग के लिए वाकिंग के लिए बात सुन्माई नेक्स्ट है इसकिन आर इसकिन कैसा होता है इसकिन आर बात सुन्माई अंड़ बात सुन्माई आयल गलैंड, यह इसी को बोलते हैं, प्रीन गलैंड, आयल गलैंड आर, प्रीन गलैंड, प्रीन गलैंड। या यूरॉपाइजिल ग्लैंड यूरॉपाइजिल ग्लैंड प्रिजेंट आन बेस आफ टिल बेस आफ टिल के बेस पर बेस आफ टिल नेक्स्ट है एलिमेंटरी कैनाल विद एडिस्नल एडिस्नल इस्ट्रक्चर क्या नाम उसका है क्राप एंड गिजार्ड क्राप और गिजार्ड याद रखिएगा क्लोएका प्रेजेंट होता है क्लोएका प्रेजेंट होगा हो गया रेस्पिरेशन अकर्स्थ्रो अकर्स्थ्रो लंग लंग के तौरा होता है which are connected with air sex which are connected with which are connected with connected with air sex किसके दोरा connected होता है air sex के दोरा है which are connected with air sex हो गया connected with air sex next excretion occurs through excretion किसके दोरा होगा excretion occurs through metanephric kidney excretory product uric acid होगा excretory product uric acid excretory product होगा तर और हो ता है a सेमी सारेड पिस्ट हगा निफ्रान फाउंड इन बर्ड्स किसके लिए फार री एब्जार्ब्सन अफ वाटर एब्जार्ब्सन लिखेंग गज़त हो जाएका एब्जार्ब्सन इमेंटर के नहीं होता है री एब्जार्ब्सन हर्ड के चेंबर होगा फोर चेंबर होगा आर बी से काउंट एबंडेंट होगा अधेर सारा एबंडेंट होता है ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होगा ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होता है आर बी से काउंट एबंडेंट होगा इसके लामा लांग बोन गंटेन लांग बोन गंटेन एर कैविटी लांग बोन गंटेन एर कैविटी इदा देखें काल्ट एर निूमेटिक बोन किसके लिए होता है यह फार बोयांसे के लिए इस बोन को क्या बोलते है निूमेटिक बोन क्या बोलते है इसको निूमेटिक बोन Monocular and Telescopic Vision Found Monocular and Telescopic Vision Found एक आक्से, एक आक्से आस्से, और Telescopic Vision Found Telescopic Vision Found Male and Female दोनों Separate होती है Male, Female, Male and Female बोथ हार सेपरेट अर्थाद यूनिसेक्सूल होंगे और क्या होगा फर्टिलाइशन इंटर्नल होगा डिवलप्मेंट डिवलप्मेंट डारेक्ट होगा हो गया डिवलप्मेंट कैसा होगा डारेक्ट होगा हो गया होमियो थर्मल को वार्म ब्लडड़ भी कहते हैं रखिएगा वार्म ब्लडड़ कहते हैं इसको वार्म ब्लड़ड़ वार्म ब्लड़ड़ एरेस करें पाहला मैंने बताए होमियो थर्मल ब्लड़ टिम्परचर एकड़ में में लिंग संहाब फोर लिंग करेंड फीदर में याद रखेगा जिसे व बोलते है पंख अलएसें और यह जोम्त होते इसे सब्सक्राइए नहीं分 इसके बाद मैंने बताया अपर जा लोवर जा माड़िफाइं टू बिक आर्विल चोंच में करन माठ हो जाता है हाइंड लिम्स आर माड़िफाइड फार क्लैस्पिंग, स्वेंग, वाकिंग, क्लाइमिंग के लिए होता है इसके नर्व ड्राइव ड्राइव होता है लेकिन और प्रीन इरॉपाइजय अणड प्रेजेल ड्रम प्रेजन्ट होता है कहाँ पर आपट लिए इसमें पाइबँ इसमेंग विटेंगर वृणाल आपरियार्श एन ये Burd फोराब रिचम्डोब देजेम! रहे है प्रेजेंट हो गा इसके बाद ह क्शाच्वा बिपर बसक्रशाइब को हर सेमी सालट पेश्ट की तरह अर्थात यूरी को टेलिक होते हैं लार्जेस ने फ्रांट पायाता है क्योंकि यह जाएदा होता है ठीक है यूरी ब्लेडर नहीं पाएगा यूरी ब्लेडर अपसंट होता है चुनिया में हर्ड फोरेगे होगा और बीएसी काउट ज्याधा होता है सुनों अर्बीएसी काउट व्यादा होता अब्लेड फाष्ट होगा इसके लाव में बतलर लार्ज बोन जोती हैं लांग बोन उसमें यह कैविटी पाएगा आता है फार्बोय यांशी इसको नियूमैटिक बोन कहत करता है एक आंक से 180 एक आंक से 180 और दूर तक देख लेते हैं प्रेक्टिन के कारण मेल और फीमेल बहुत हाँ सेपरेट मेल फीमेल दोनों सेपरेट होते हैं फर्टिलाइशन इंटर्ण लोगा डेवलप्मेंट डार रुटगा फीमेल में फीमेल कंटेइन फीमेल कंटेन क्या कंटेन करता है फीमेल कंटेन फीमेल कंटेन फीमेल कंटेन only one functional ovary and oviduct फीमेल में केवल लेकरी फंक्सनल लोवे रही और वे डक्ट होगा समझमाई बात यह सारे characteristic feature है यह सारे क्या है कोई ऐसा character जो आप मैंने बताएं आपको समय में ना रहा हो character तोर अभी बजह सारे लेकिन लिखवाएंगे नहीं मैं जाना रहा हूं कोई मतलब नहीं इसका है हाँ इसांटर यह बताएंगे लेकिन नगरो कोई प्रावर्ण पूछो लिंग बतिया हो नहीं सुनो एक्जाम्पल इसका डिर सारा है पावो पावो मतलब क्या पिकाख नेशनल बर्ड है ये नेशनल बर्ड है दूसरा है नियोफ्रान नियोफ्रान मतलब होता है वल्चर गिद अब तो दिखाई ही नहीं देते हैं वल्चर कहा है विचार तो नो वल्चर नहीं इधर है नो उदर है का बती आ रहे है वात नुक्ष सुनो इधर देखो इधर देखो सामने देखो नियोफ्रान वल्चर सीटा कुला मतलब पैरट एप्टीनो डाइट ये कौन है पेंग्विन है कारवस कारवस क्रो होता है क्रो मतलब को हुआ आजा देखो सुनो कोकोज सी यू सी के डबल एस कोयल हो गया पैसर पैसर इसका मतलब है कि स्पैरो एक ठोर बता दें बाहर अलब को बुक में है नहीं वो गैलस गैलस जानते हैं फाओल मुर्गा मुर्गे के नाम ने बर्ड का नाम है कहा हो गया और नान फ्लाइंग बर्ड में यह सारी फ्लाइंग बर्ड है समय उड़ सकती हैं हलाक इसको गैलस भी ने उसमें आता है नान फ्लाइंग बर्ड नान फ्लाइंग बर्ड में इस टूथ ही ओग इस टूथ ही ओग इसको बोलते हैं द्यातिवासाम आश्ट्रिच जिसका सबसे बड़ा एक्स होता है आश्ट्रिच सुनो अब तू लोग को प्रोग्राम चालो गए अब इती लोग वती आई रहे हैं पैंग्विन उड़ते हैं पैंग्विन समुद्र में तरती है पैंग्विन की खास बात होती है इसका जो हम फोर लिम्प होता है फोर लिम्प लिम्प आर माडिफाइड माडिफाइड फार स्वेमिंग एन उड़ती नहीं है ये स्वेमिंग के लिए स्वेमिंग हो गया समुद्र तैरती है ये और देखो ये इस टूथियो आस्टिच सुतुर मुर्ग कीवी कीवी फल जो खाते हैं कीवी बार्ड है ये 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 भी नान फ्लाइंग है रिया अमा मुर्गा ये फो डबलु ये फो डबलु ये फो डबलु ये फो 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 ये कीवी यह सब क्या है नाम फ्लाइंग बर्ड्स है फ्लाइट लेस बर्ड्स इसमें अप्टिनों डाइट तेहरने वारे छिण जाएक याद करें तेहरने वारे उड़ती नहीं है यह एक लोग दुखी हो गई कहा है उड़ती नहीं है हो गया अब आगे जो को पढ़ना है जो उसको समझे एरेस करते हैं यह चुनिया का हो गया पावो मतलब पेकाक एड का सुनो पावो मतलब पेकाक नियोफ्रान मतलब वल्चर सिटाकुला मतलब पेरेट एप्टिनोडाइड मतलब पेंग्विन कारवस मतलब कहुआ और कुकूल मतलब कोईल इतना वकमसाय दिया हुआ एक्ठिश टूथियो दिया हुआ है ठीक है का कालूमबा ली पीजिन भी लिख लो नहीं काउक सार्जी ना चुप पीजिन इसको बोलते है का सरी कालूमबा कालूमबा और कौन दिया बोलो हो गया कालूमबा हुआ ये सारे अविदर इस टूथियो नान फ्लाइंग बर्ड कीवी रिया एमू चलते ही रेस करते हैं फिर बाद है हाँ ठीक अगला जो पढ़ना है अगला जो पढ़ना है वो है मैमेल्स कलास मैमेल्स मैमेलिया होता है सुनो कलास मैमेलिया कलास मैमेलिया कश्यामेलिया का यह देखे पहले बात सुनो कलास मैमेलिया का जो वी दाओट एनी इक्सेप्षन characteristic feature है प्रेजन साप memory blend मैमेलिया का एक character होता है जो कि चिस सब मैमेल्स पायाता है बिना एक किसी exception के हुव है memory blend का पाया जाना ये क्लास मैमेलिया का सबसे peculiar characteristic feature है जो हर मैमेल्स पाय जाएगा चाहिवो पॉड़ो थिरिया ओ मेटा थिरिया हो या य Zusammen यहीं ब्हाद समझ रहा ना हैं उस्थिया का मेंबर जो होते हैं वह एक लेइंग होते हैं लेकिन फेर बहुत प्रत यह इस में अ इन पहा जाता है निपिस नहीं होता लेकिन कि मैमरी member home or thermal होंगे कैसे होंगे home or thermal वह आपको पहले बताраш चुका हूँ मैं burrowing हो सकते हैं बिल में रहने वाले cave living हो सकते हैं गुफा में रहने वाले flying हो सकते हैं उड़ने वाले terrestrial मतलब asthal पर रहने माले marine हो सकते हैं samudr में रहने वाले fresh water aquatic हो सकते हैं अब आप कहेंगे वाय मंडल मुरने वाला कौन है आप जानते हो उसका नाम है बैट चमगादर फ्लाइंग फाक्स ठीक है जानते रहिएगा बरो में रहने वाले है ने उला जाए बिल में रहने वाला है अब आप कहेंगे बोलिए यह है तो जो बिल में भी रहने वाले हैं समुद्र में रहने वाले भेल है सील है और स्विद्जल में रहने वाले है डॉल्फिन डॉल्फिनस गंगेट का डालफिनस गंगेटिका फ्रिस वाटर भी होती है और कुछ क्या होती है दूसरे वाटर भी पाई आ सकती सीर्ज होता है से काउज तो कहां कहां हर जगां पाई जाने वाले हैं इरिस करें इसको हां सुनो है नहीं ब्लू विल मैं में से इधा देखो सुनो अरे हम बतारन मैं में में है यार मैं मेल है मचली ना है आप देखो इधर क्लास मैं में लिया क्लास मैं में लिया है प्रदीव कुमार तुम आ गया जाओ सारी बाते खत्म है जहां आ जाओ उड़ो इहां तू हां गया हो का कर वो आक पता रहे हैं जल्दी करो क्लास में में लिया आओ दोरा कुछ किसक जो भाई किसक जाओ आप लोग हां पाके जब बैठी जाओ रहा है क्लास में में लिया सुनो क्लास मैमेलिया सबसे पहला सुनो सबसे पहला करेक्टर्शिक फीचर क्लास मैमेलिया का मैमरी ग्लैंड दूसरा सर्वाइकल वर्टिबरे टिपिकली सेव है निदा देखो मैमेलिया के करेक्टर है सर्वाइकल वर्टिबरे जो नेक की हड़ी होती है रिन की हड़ी वाले जोता है नेक में जो पायाता है वो साथ होती है कुछ अपवाद हो सकता है मगर साथ सर्वाइकल वर्टिबरे होगी चाहे वो चूवे की छोटी गर्दन हो चाहे वो चुते चोटी गर्दनों चाहे जो है जिराफ की लंबी गर्दनों लेकिन होगा सात ही कोसन नीट का है ये जिराफ की गर्दन लंबी होती है क्योंकि उसमें सरवाइकल वर्टेवर्डिक संख्या जयादा होती है फिर दूसरा आप दिया है कि इस सर्वाइकल वर्टिवरी लंबी-लंबी होती है लेकिन होगी साथी हो गया दूसरी बात होती है इसकी निकूपर बाड़ी हेर्स पायाते हैं सुनिए कुछ चार-पांच करेक्टर इसके ऐसे जो दूसरे किसी क्लास में नहीं मिलता पहला करेक्टर जैसे मेमरी ग्रेंड का पायाना दूसरे किसी क्लास में नहीं मिलेगा बाड़ी कूपर हेर्स पायाना कि दूसरे क्लास में नहीं मिलेगा ए ए ये ये ए लगा तेँए ऑगा फिनकों पिनना युज आुट जाते तसने पिनना पिनन बना देते लुटका खनले concerned में सुवेफेसट श्वेट ग्लेंड शीक वडिब पाईए महिव्य क्या पीवकाय ल कि suggestory सब्सक्राइब, प्रोडथिरिया लग होगा, को प्रोडधिर्य। को जोड़ करके और कुछ मार्शुपीलियां में जो है इनल अपरचर इस क्रिट्री अपरचर अलग होगा समझ रहे हैं ना अर्थात को लोग का नहीं पाए जाएगा प्लेसंटा के द्वारा डेवलप्मेंट होता है बच्चे का डेवलप्मेंट किसके द्वारा होगा प्लेसंटा होगा वीवी पैरस होते हैं कैसे होते हैं वीवी पैरस होते हैं बच्चे देने वाले समझ रहे हैं ना ओवी पैरस कुछ होते हैं जिसे प्रोड़ो थिरिया होत non-nucleated rbc काई mle molama 可 छोड़कर बाकि सारे महम घोंते हैं उसमें नं न perception आर्भी से रहें गए तो आप एक कान केव नान नैकोटनारव्यह्शिव के व्यृत पाय था है इसमें नहीं होता ईनकीलियुस्त नहीं होता हूप दिए दिए तो भी आप मानिक वही है इनुक्लियेटेड विदाउट नुक्लियस नानुक्लियस विदाउट नुक्लियस कान के वह गाँ समझ महारी बात हैं कुछ प्लेसंटा गद्वार डेवलप्मेंट होगा विवे पैरस होते हैं केवल किसको छोड़कर पॉड़ोधियन को छोड़कर समझ रहे हैं न कुलोएका नहीं पाया जाएगा मेमरी ग्लैंड होगा बाडी कूपर हेयर पाया जाएगे यह पिन्ना पाए जाएगा सीबेसियस ग्लाइड और स्वेट ग्लाइड पाए जाएगे बरोविंग होंगे मेराइन होंगे फ्रिस वाटर होंगे बिच्छा स्राइब वनलब ट्री लिविंग होंगे टेरिस्टियल होंगे वार्म ब्लेड होंगे बात सब्सक्राइब रहे हैं, यह सारे पिकुलर करेक्टर्शी फीचर हैं इसके, मैमल के, तो पहला करेक्टर, प्रेजन्स आफ, प्रेजन्स आफ, मैमरी, मैमरी ग्लैंड, विथ निपिल, फिर आवा जा रहे हैं, विथ निपिल्स या, विथ निपिल्स या, विदाउट निपिल्स, विदाउट, निपिल्स, हो गया, मैमरी ग्लैंड, पाय जाएगा, निपिल्स के साथ है, विदाउट, निपिल्स, इसकी कोई गारटि नहीं हो गया, है उगया है इंच है पिदावट एक सप्सना यह क्या है विदावट है कि एक से निम्हें आप पाई जाना को संप पूछा वह यह विदावट एक सप्सन ने बिना किसे सेप्सन के फिर क्या होता है बाड़ी इसके इन कंटेन हेयर हेयर होता है हेयर इयर पिनना प्रेजेंट यह पिननी लिए इसके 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 इसक सर्वाइकल वर्टिब्री सेवें होती है गल्ले की वर्टिब्री सेवें होती है इसकी रीचली ग्लैंडूलर होता है इसकी रीचली इसकी रीचली ग्लैंडूलर का मतलब होता है सीबेसियस ग्लैंड स्वेट ग्लैंड पाई जाएंगी क्या होंगी सीबेसियस ग्लैंड स्वेट ग्लैंड प्रेजेंट होगा सिबेसियस ग्लैंट स्वर्ड ग्लैंट प्रेजन्ट होगा हो गया है नेक्स्ट है टीथ जोगा है हेटरोडांट होगा ठीकोडांट होगा हेटरोडांट होगा और ठीकोडांट होगा हेटरोडांट और ठीकोडांट का मतलब क्या होगा कई प्रकार का बोनी साकेट में लॉग्ड इन बोनी साकेट और यहां पर क्या है डिफ्रेंट टाइपस डिफ्रेंट टाइपस होते हैं सुनो बात नहीं करो डिफ्रेंट टाइपस हो गया हर्ड फोर्च एंबर्ड योगा आर बेसे नान नुकलिएटेड आर बेसे नान नुकलिएटेड होगा और बाई कानकेब होगा बाई कानकेब आर बेसे नान नुकलिएट होगा बाई कानकेब होगा हो गया हो गया आकर्स थ्रू प्लेसेंटा वीवी पैरस निचर के होते हैं किस निचर के होते हैं वीवी पैरस निचर एक्सेप्ट प्रोटो थिरियन को छोड़कर यह वी पैरस होते हैं कैसे होते हैं वी पैरस हो गया इसके अलावा यह कहां होते हैं कैसे होते हैं टेरस्टियल हो सकते हैं बरोविंग हो सकते हैं बिल में रहने वाले अस्थल पर रहने वाले यह टेरस्टियल मतलब अस्थली है जानते हैं बरोविंग मतलब बिल में रहने वाले कहा राने वाले बिलवासी मेराईन समुद्रे फ्रेश वाटर फ्रेश वाटर ट्री लिविंग द्रिश पिराने वाले फ्लाईंग उडने वाले सुनो फ्लाईंग बैट ट्री लिविंग बंदर फ्रेश वाटर फ्राम डॉल्फिन गंगेटिका मेराईन भेल बरोविंग तो खाली सुने ना खाली बस मुबाईल लेक पिछिर पिछिर करें यहां मत सुने हर समय हर चीज क्वाल्टी होती है अभी सुन लो फिर दिनों बर लेजा कोने देखा खो देखो यह देखो यह किसके चक्र पड़े क्या दिखा करो गुन ना पर क्या दोगा नो नहीं क्या दोगा दून लोग फस जाओ गए उनका भी आप भेजा खार अपना भी खार कर रहे है कोई मतलब नहीं एक लोग भेजा खाती है भागा विचारे है हो गया ऐसा भेजा खाती है कि भेज दीओ आगे उनने यह देखो टेरेश्टियाल अस्तलिय बरोविंग बिलवासे मैराइन समुद्रे फ्रेस वाटर फ्रेस वाटर पाए जाने माले यह से डॉल्फिन मैं काका मतलब बंदर यह से होता है मैं तेरा काका मतलब क्या है हमारे बूर्वज हैं और कौन है फ्लाइंग उड़ने वाले जैसे बैट है फ्लाइंग फॉकस है बोलिये न यह लिग को डू़ा can देखी कुश है इकश्पृश्य रेस्पिरेशन respiration occurs through respiration occurs through lung respiration किसके द्वारा होगा लंग के तो चाहे वो समुद्र वाले हो चाहे पानी वाले हो occurs through lung lung के द्वारा होगा excretion अकर्स्त्रो metanephric kidney metanephric kidney homeothermal ये भी होंगे homeothermal होंगे इसके लावा ये homeothermal होंगे अब इसके बाद इसमें जो क्वालिटी होती है टेस्टीस ही नहीं टेस्टीस प्रेजेंट इन इसकोटल सेक बाहर इसकोटल सेक outside from abdomen abdomen से बाहर outside from the abdomen हो गया outside from abdomen men cloaca absent हो का except except egg-laying mammals egg-laying mammals egg-laying mammals को छोड़कर except egg-laying mammals अर्षमें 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 कुछी बादादें अर्षमें प्रोलिम्प प्रोलिम्प मॉडिफाइड फार किस के लिए मॉडिफाइड होगा इसका पहला प्रोलिम्प स्वीमिंग के लिए जैसा के वेल में वेल में स्वीमिंग के लिए क्लाइम्बिंग के लिए चड़ने के लिए बानर के लिए दे दे मंकी इसक्वाइरल जो भी है स्वीमिंग के लिए ग्रैस्पिंग के लिए उत्वाजन वकत पकड़ने के लिए रनिंग के लिए दोडने के लिए आप जानते हैं गोडे में देख लिए चिता में देख लिए सब् बरोविंग के लिए बरोफार्मेशन के लिए बरोफार्मेशन हो गया और किसके लिए फ्लाइंग के लिए फ्लाइंग के लिए होता है एक्जामपल जैसे बैठ है जम्मेन में अग्रैस्पिंग मतलब है आप तो ही जन्व aeg hypotheses आपको पकड़ने लिए छाथ है रनिंग के लिए गोड़े में बोलिये न एक्जामपल जैसे हीओमन हो गया रनिंग Ama रनिंग के लिए जैसे गोड़ा हो गया बरो फारमेशन के लिए उसे कौन हो गया हेयर हो गया या कारे पिठ हो गया यह सब है नेblock पतान्बुक में आपके दिया कि इसके लिए इस आपश्यकारा रीवार दिया है पर अंब vast को इसके हो eg आरे वेल सेल सबके लिए वेल सेल उसके लिए दुरिए इरेस करें इसको बुलिए कल इसका क्लासिफिकेशन करा देते हैं कल इसका क्या करा देंगे क्लासिफिकेशन क्योंकि इसमें स्कोशन पूछता क्लासिफिकेशन में से प्रोड़ थरी या मेडा थरी या यू थरी या कर ज्यादा नहीं आडर लिखाएंगे शोला अर्डर लेकिन आपको आट दस आडर लिखवा दें खाली इससे ताकि जो जो आदने वाले हैं समझ रहे ना क्योंकि कोई मतलब होगा नहीं फाल तो आपको पश्ठो का टाइम तो क्लासिफिकेशन लिखवा देंगे ठीक चलते हैं बाए